हेलो सेल स्वागत है आपका हमारे चैनल में सर आप मारे दस्कों को बताएगे पैरनारमल एक्टिविटी यानि भूत प्रेत चुलेल सैतान ब्रह्म खबीश जिन के बारे में सच में यह होते हैं या नहीं देखे गाइस मैं आप लोग बताना चाहता हूँ कि यह जो डरने वाले यह दरते हैं उनहीं को ही अत्म débा ब्हूत प्रेत् तो ही आपको ऐसे परानारमल एक्टिविटीज महसूस होंगे वो भी दिखाई नहीं देंगे कि और महसूस होंगे मतलब आपको लगर के ऐसी कोई सक्ती है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है रियल में ऐसा कुछ नहीं होता है इसलिए इस ब्रह्म से निकलिए लेकिन सर सोखा और तांत्रिक ये दोस्त पहले आप हमारी बात को सुनिए सर पहले हमारे प्रशन का जवाब दीजी सोखा और बाबा लोग कहते हैं फाला जगह चुड़ेल है वहाँ पोखरी में सैतान है तो फाला जगह पिचास है कहीं कोई दुगटना या दर्दनाग मोत मरता है तो यह तांत्रिक लोग कहते हैं कि वह जाग गया है और पकड़ लेता है सुनिए हमारी बात देखिए इसमें कोई सच्चाई नहीं यह जो भूत प्रेत परणामल एक्पिडिट या आत्माय की बात है कोई सच्चाई नहीं है और रियल में मतलब इसका कोई परमाण भी नहीं है कोई भी मतलब मन रिष्ट कहीं भी जाय है रात बिरात टहले क्किंवी totally वह जाता है तो वह मैसूस करता है कि मुझे कुछ ऐस्या दिखाई दे रहा लेकिन अची कोई बात नहीं है और वही आदमी जब किसी सोख़ा के पास या तनात्री के पास जाता है तो उसके दिमाग में और और जाते वह जो है दर पैदा कर देता है बताना होगा तो चार बता देगा आठ बता देगा और अलग चीज़ेशें बता देगा जो है तो इसे मतलब वो सोचे का कि ये मतलब हमारे चंगुल में फसे इसलिए गाइस मतलब कोई भी अगर कुछ दिक्कत आ रही है तो आप तुरंद मांसिक डाक्टर जो होते हैं उनको दिखाईए मतलब उनसे बताएं के तो मतलब अपना पता देंगे इलाज कोर्स की मतलब है तना ईलाज कराना लिए को यक्ग लाज कराएं भी टाक्ट cucumber आप नारमन जिद्द की मतलब कोई वह तिकर नहीं उनको को मतलब नारमल जीदक ची calculation रहा है और और प्लप सब8 कर रहे हैं यहां जाना है तो यह पूजा चढळाना यह करना है इस लिए मित्रों मतलब इन सब पर विश्वास ही मत किया जाए उसका यह कहीं सलोसन है कि इस पर विश्वास नहीं किया जाए विश्वास अगर नहीं करेंगे तो मतलब डायरेक्टली कि हम इस पर विश्वास ही नहीं करते हैं तो बहुत ऐसे लोगों जो पढ़े लिगे बुद्ध जी विश्वास नहीं करते हैं जो नहीं विश्वास करेंगे तो उनके साथ इसी करना होती भी नहीं होंगे भी नहीं इसलिए हमारा आप लोग से हम्रूद है कि यह सब के चक्कर मत पढ़िए और कि मतलब सवतंद्र रहिए और सिच्छित रहिए मतलब जागरूप रही जंदी सर जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप हमारे चैनल पर आये आपने अपना किमती समय दिया दर्सों को को या हमारे चैनल को इसके लिए आपको बहुत-बहुत सुक्रिया तो